नमस्कार, तथ्य में आपका स्वागत है। मैं हूँ मनीष अवस्थी। जी हाँ, तथ्य में आज हम बात करेंगे एनपीए की। एनपीए, जी हाँ, सरकार ने पिछले पाँच सालों में बैंकों के 10 लाख करोड़ का कर्ज बट्टे खाते में डाल दिया है। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने राज्यसभा में एक सवाल के जवाब में देश के बैंकों द्वारा बट्टे खाते में डाले गए कर्ज का आंकड़ा पेश किया। उन्होंने बताया कि बीते पाँच वित्त वर्ष में कुल 10 लाख नौ हजार पांच सौ ग्यारह करोड़ रुपए के फंसे कर्ज, जिसे एनपीए बट्टे खाते में डाले गए हैं और बैंक के बही खाते से हटा दिए गए हैं। वित्त मंत्री ने पेश किया आंकड़ा बीते पाँच वित्तीय वर्षों में बट्टे खाते में डाले गए फंसे हुए लोन, जिसे एनपीए का आंकड़ा पेश करते हुए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने बताया कि आरबीआई के दिशा निर्देशों और अपने निदेशक मंडल की मंजूरी के तहत बैंक अपने बही खाते को दुरुस्त करते हैं। इसी क्रम में फंसे हुए कर्ज को भी बट्टे खाते में डाला जाता है। उन्होंने भारतीय रिजर्व बैंक के हवाले से कहा, अनुसूचित वाणिज्यिक बैंक एससीबी ने पिछले पाँच वित्त वर्षों के दौरान 10 लाख नौ हजार पांच सौ ग्यारह करोड़ रुपए की राशि को बट्टे खाते में डाला है। बैंक जारी रखते हैं लोन की वसूली। वित्त मंत्री ने आगे कहा कि राइट ऑफ किए गए लोन कर्जदार को कोई लाभ नहीं होता है, वे पुनर्भुगतान के लिए उत्तरदायी बने रहेंगे और बकाये की वसूली की प्रक्रिया जारी रहेगी। उन्होंने कहा कि बैंक मौजूदा उपायों के जरिए बट्टे खाते में डाली राशि की वसूली का काम जारी रखते हैं। इन उपायों में कोर्ट या कर्ज वसूली न्यायाधिकरणों में मुकदमा दायर करना और दिवाला ऋण शोधन अक्षमता संहिता 2016 के तहत मामले दर्ज करना शामिल है। 2021-22 में इतना कर्ज बट्टे खाते में सवाल के लिखित उत्तर में वित्त मंत्री सीतारमण ने कहा कि अनुसूचित वाणिज्यिक बैंकों ने पिछले पाँच वित्त वर्षों के दौरान कुल छह लाख उनसठ हजार पांच सौ छियानवे करोड़ रुपए की वसूली की है। इसमें बट्टे खाते में डाले गए लोन में से एक लाख बत्तीस हजार छत्तीस करोड़ रुपए की वसूली भी शामिल है। इस संबंध में वित्त राज्य मंत्री डॉक्टर भागवत कराड़ ने बताया कि वित्त वर्ष 2021-22 एससीबी द्वारा एक लाख चौहत्तर हजार नौ सौ छियासठ करोड़ रुपए के कर्ज बट्टे खाते में डाले गए। उन्होंने कहा कि आरबीआई के अनुसार पिछले वित्तीय वर्ष में बट्टे खाते में डाले गए लोन में से तैंतीस हजार पांच सौ चौंतीस करोड़ रुपए की वसूली की गई है। बट्टे खाते में कर्ज डालना तथ्य है, समझिए क्या होता है, माफ करना नहीं। पीटीआई के मुताबिक कंपनियों द्वारा लिए गए बड़े कर्ज को लेकर पूछे गए सवाल के उत्तर में निर्मला सीतारामन ने कहा कि उन्होंने कहा यह कहना गलत है कि बट्टे खाते में डालकर हम उस राशि को अपना नुकसान मान रहे हैं। सरकार ने बड़ी कंपनियों द्वारा लिए गए कर्ज को माफ नहीं किया है। सीतारमण ने कहा कि बट्टे खाते में डालना माफ करने से अलग है। जी हां, तथ्य में आपने जाना कि आखिर 10 लाख करोड़ रुपए एनपीए नॉन परफॉर्मिंग एसेट और सरकार ने खातों को कैसे किया शून्य। तथ्य में आज के लिए फिलहाल इतना ही। नमस्कार।